हेलो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे स्क्रीनर.com के बारे में मैं कुछ फिल्टर से आप लगाऊंगा और उससे ट्राइ करूंगा कि कोई एक नया स्टॉक ढूंड पाऊं जिसमें कि मैं लॉंग टम के लिए इन्वेस्ट कर सकूँ अगर आप यह चीज़ प्रैक्टि अगरे में मैंने बताया था कि RSI को यूज करके कैसे आप स्टॉक फाइंड आउट कर सकते हैं बट आज एक नया फिल्टर यूज करके एक स्टॉक फाइंड आउट करने के कोशिश करेंगे तो जैसे ही आप स्क्रीन स्क्रीन पर जाएंगे यहां पर क्रियेट न्यू स्क्र करेंट प्राइज टैब दबाने के बाद आपको लिखना है ए एंड जैसे आप एंड लिखोगे तो यह करसर नीचे आ जाएगा उसके बाद आपको डालना है बुक वैल्यू यह करेंट बुक वैल्यू है विच इस ग्रेटर देन करेंट प्राइज मैं इस फिल्टर से ये ट्राइज कर रहा हूं कि तीन साल पहले जो बुक वैल्यू था वो करेंट प्राइज से कम था और बुक वैल्यू जो करेंट प्रेूख से जाधा है सो देखते हैं कौन से stocks filter होते हैं यहाँ पर मैं एक चीज और add कर देता हूँ market capitalization जो है वो मुझे greater than 100 crores चाहिए सो यहाँ पर run this query पर अगर आप जाएंगे तो यह सारे stocks आते हैं मैंने यह कुछ stocks check किये लेकिन मैंने यहाँ पर एक stock find out किया है यहाँ पर अगर आप देखेंगे rapco home finance सो तीन साल पहले का book value 248 था और current book value 337 है सो इस counter पर चलते हैं और देखते क्या नजर आता है book value आप यहाँ पर देख सकते है 338 face value 10 रुपे है price to book value 0.90 सो अब इसके fundamentals के तरफ चलते हैं यह चार्ट है चार्ट पर हम आएंगे वापस फिलाल fundamentals के तरफ चलते हैं सो बेसिकली यह company एक home financing business में है जैसे कि यह सारी companies है PNB Housing, India Boos Housing, SDFC, LIC Housing Finance इनके competitor में यह आती है सो quarterly results में अगर आप देखेंगे यहाँ पे सो 300 करोड के उपर का business हर quarter में कर रहा है अगर आप यहाँ पे देखेंगे अच्छा कासा profit हो रहा था बट पिछले दो quarter से थोड़ी मंदी आई हुए है इस counter में yearly sales के अगर में बात करो तो yearly आप देख सकते साढ़े 300 यहाँ पे 2018 में 300 करोड के उपर का profit था उसके बाद grow होके 360 अभी 390 पिछले साल के results में 390 हुआ है and most likely आने वाले सालों में और अच्छा business करेगी यह company share capital अगर आप देखेंगे सिर्फ 63 crores है यानि की 10 रूपया इसका face value है तो total number of shares जो market में वो 6.3 crores है and यहाँ पे reserves अगर आप देखेंगे continuously grow हो रहा है जिसके वेसे book value बढ़ते जा रहे है यहाँ पे पहले 55 crores का book value था 2015 में और वही आज 2000 crore के उपर है so काफी अच्छा improvement है इस counter में so fundamentally अगर आप देखेंगे तो कोई यहाँ पे ज्यादा problem नजर नहीं आ रहे है और एक चीज में यहाँ पे बताना चाहूंगा यह जो borrowings आपको यहाँ पे दिख रही है so यह जो borrowings है so इनका business model कैसा होता है कि यह market से पैसा लेते है और उसे फिर loan उसी amount को फिर loan के रूप में लोगों को देते है जो पैसा उन्होंने दिया है उस पे वो लो higher interest चार्ज करते और जो पैसा उन्होंने borrow किया है उस पे low interest pay करते है so difference रहता है वो इनका profit आता है यहाँ पे अगर आप देखेंगे 10,000 करोड के असपास का इन्होंने money borrow किया हुआ है और उसके सामने 12,000 करोड का जो है loans दिये हुए है so 12,000 करोड के उपर इनको interest earn होगा और 10,000 क्रोर्स जो है उसके उपर उनको interest pay करना होते है so जो बाकी का difference amount आएगा बीच में that is the profit of this company यहाँ पर और एक चीज़ देखने वाली है कि जो shareholding pattern है यहाँ आप देखें 37.13 promoters का static है कुछ change नहीं है यहाँ पर कोई change नहीं आया 2018 से अभी तक FII अगर आप देखेंगे 2018 में 29% hold कर रहा था जो कि अभी आ चुका है 17% पे वहीं domestic investors 18% पे थे वह अभी 21-22% पे है और public के पास 14% से बढ़के 29% हो चुका है अभी यहाँ पे जो यह FII 29 से 17 हुआ है उसका impact आपको चार्ट पे दिखाता हो यहाँ पर आप देखेंगे 2018 से 2017 के end से स्टार्ट हो चुका था यह जो गिरावट देखने को मिल रहा है 900 रुपे का स्टाउक 300 रुपे पर आ चुका है तो यहां से continuous downside क्योंकि अगर FII sell कर रहे हैं तो lower price पे लोग buy कर रहे हैं इसी वाज़े से जो यहाँ पे आपको changes नजर आ रहा है वहीं अभी अगर हम बात करें तो 302 पे है यह counter यहां पर मुझे एक support यहां पर नजर आ रहा है 275 के पास कि सो 275 का एक stop loss आप रख सकते हैं चाहिए तो इस counter में 302 पे trade कर रहा है बट मुझे यहां से लग रहा है कि reversal देखने को मिलेगा और दुबारा एक higher levels add हो गा इस counter में long term के सबसे काफी बढ़िया price है current current price काफी अच्छा invest करने के लिए फिर भी अगर आपको safe रना है तो 270 से 275 के बीच में stop loss रख सकते हैं ज्यादा कोई बड़ा difference नहीं है 25 से 30 रुपे का difference है फिर भी safe रना है तो थोड़ी quantity में add कीजिए एक साथ ज्यादा quantity buy मत कीजिए यहां से reversal देखना काफी हद तक मैं कहूंगा काफी ज्यादा possible है कि यहां से अच्छा का साथ reversal देखने को मिले and long term के सबसे काफी बढ़िया stock है यह promoters ने अपनी holdings वैसे की वैसे रखी है FII ने बेची है जिस वज़े से stock price नीचे आ रहा है बट अगर डिया पब्लीक और एड करती है तो फिर यह stock price काफी अच्छा अपसेट दिखाएगा बिजनस में कोई प्रॉब्लम नहीं है profit में की company है और book value भी बढ़ रहा है सो नजर रखे रखे रेप को home finance में आने वाले समय में अच्छा खासा return दे सकता है stop loss रखेए 270-275 के पास और इस तरह से आप screener भी यूज़ कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़े हैं इसमें जिसको आप apply करके find out कर सकते कि कौन सा stock किस position में है उसके fundamentals क्या है उस तरीके से आप check कर सकते है और ऐसे वीडियो आगे भी बनाऊंगा so subscribe कर इस चैनल को and thank you for watching this video